नमस्ते बच्चों, मैं आपकी हिंदी टीचर Dipti Kadwanee, कक्षा एक, विषय हिंदी। बच्चों, आपकी जो हिंदी गुंजन पाठमाला जो टेक्स्ट बुक है, उसमें पेज नंबर 73 पे देखिए, कुछ ध्वनि और नुक्ता दिया है। औ, ज, फ, ये तीनों नुक्ता और ध्वनि के बारे में हम इस वीडियो में समझेंगे। तो आइए बच्चों, पहले हम ध्वनि के चिन्ह समझते हैं। तो आ ध्वनि क्या है? पहली हमने ये औ की ध्वनि समझेंगे, ठीक है। तो औ की ध्वनि क्या है? आगत, इसे आगत ध्वनि कहते हैं, ठीक है। तो आगत ध्वनि का मतलब आई हुई है ना। पहले यह हिंदी वर्णमाला में नहीं थी, बाद में दूसरी भाषाओं से ली गई। यह तीन अक्षर हमारी हिंदी भाषा में है। पहला है औ, दूसरा है ज और तीसरा है फ, है ना। तो सबसे पहले हम औ के बारे में समझते हैं। औ ये ध्वनि अंग्रेजी भाषा से ली गई है। इसे स्वर में शाम, शामिल किया जाता है, ठीक है। ये स्वर में आती है। इसके चिन्ह को अर्धचंद्र कहा जाता है और यह आ और ओ के बीच की ध्वनि है, ठीक है। ना तो हम इसका उच्चारण पूरी तरह से आ करते हैं और ना ही औ करते हैं, ठीक है। तो इसका उच्चारण होगा औ, औ होगा, ठीक है। यह जो चिन्ह है हिंदी भाषा में ही विकसित किया गया है। यह हिंदी भाषा की वैज्ञानिकता को दर्शाता है। अंग्रेजी भाषा को हिंदी में लिखने के लिए हमने अर्धचंद्र का उपयोग किया है ना। तो इसे हम उच्चारण करेंगे, औ शब्द पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसके कुछ शब्द जो मैं आपको आपकी टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 73 पे पढ़ाती हूँ। पहले हम औ के शब्द पढ़ेंगे। तो आइए इधर आपकी टेक्स्ट बुक में देखिए, hall, mall, shawl, chalk, copy, doctor, doll, ball. आया समझ में? तो इस तरह से इसका उच्चारण होगा और ये इसके शब्दों को इस तरह से पढ़ा जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए, ज ज और फ, ये दोनों व्यंजन जो है ध्वनि में शामिल है। इन्हें उर्दू भाषा से लिया गया है। ठीक है? ये दोनों को उर्दू भाषा से लिया गया है। जो वर्ण ज और फ के नीचे बिंदु लगाते हैं तो इसे हम नुक्ता भी कहते हैं। ये जो बिंदु लगता है ना, इसे हम नुक्ता भी कहते हैं। जब हम ज और फ में नुक्ता लगाते हैं तो उर्दू तथा अंग्रेज़ी भाषा के शब्द बनते हैं। तो चलिए इनके हम शब्द पढ़ते हैं। पहले हम ज के शब्द पढ़ेंगे। ज नहीं बोलेंगे इसे इसे बोलेंगे ज। ठीक है? जैसे इसके शब्द देखिए। जरा, सजा, तेज, मेज, ज़ोर, रोज, चीज़, प्याज, कागज़, आवाज़, ज़मीन, ज़माना, ज़रूरत, दरवाज़ा, ज़िंदगी, रज़ाई। आया समझ में? तो आपको उच्चारण से समझ में आ रहा होगा कि ज और ज दोनों में कितना अंतर है। ठीक वैसे ही हम फ और फ फ और फ दोनों के बीच का अंतर इन शब्दों के द्वारा समझेंगे। फन, माफ, साफ, कॉपी कॉफी, बर्फ़, सफ़ेद, लिफाफा, मफलर, तोहफा, फ़ायदा, दफ्तर, तारीफ़। तो आपको समझ में आया बच्चों? इनका अंतर? इसे हम आओ बोलेंगे, इसे हम ज बोलेंगे और इसे हम फ बोलेंगे। तो ये हमारी ध्वनि के चिन्ह है और इसके नीचे जो बिंदी लगती है, इसे नुक्ता कहा जाता है। तो मुझे आशा है कि आपको थोड़ा समझ में आया होगा। धन्यवाद।